मत कहो आकाश में कोहरा घना है, ये किसी की व्यक्तिगत आलोचना है। जी हां, राहुल गांधी के साथ शायद यही हुआ है। जैसा कि अंदेशा था, अनुमान था या कहें कि योजना थी, राहुल गांधी की संसद सदस्यता खत्म कर दी गई है। ऊपरी वजह आप सबको पता है, सूरत कोर्ट का वह आदेश जिसमें मोदी सरनेम के मानहानि के एक मामले में उन्हें दो साल कारावास की सजा दी गई है। हालांकि इसी के साथ उन्हें जमानत भी दे दी गई थी ताकि वे ऊपरी अदालत में अपील कर सकें। लेकिन इसी के साथ जिस तरह 24 घंटे के भीतर तुरंत फुरत में lok sabha स्पीकर ने यह फैसला लिया है, उसका एक अपना ही संदेश है, अपने ही निहितार्थ हैं। कुल मिलाकर इस मामले के दो पहलू हैं, एक है राजनीतिक मकसद और निहितार्थ और दूसरा है इसका तकनीकी पहलू यानी कानूनी या न्यायिक पहलू। तो पहले कानूनी पहलू को समझ लेते हैं। किसी भी संसद या विधानसभा सदस्य की सदस्यता ऐसे मामलों में किस तरह खत्म की जा सकती है? Representation of the people's act उन्नीस सौ इक्यावन की धारा आठ तीन के तहत अगर किसी सांसद या विधायक को किसी अपराध में दोषी ठहराया जाता है और उसे दो साल या इससे ज्यादा की सजा दी जाती है तो उसकी संसद या विधानसभा सदस्यता खत्म की जा सकती है और वह रिहाई के छह साल बाद तक चुनाव भी नहीं लड़ पाएगा। इस तरह के आपराधिक मानहानि के मामलों में अधिकतम सजा दो साल की है जो राहुल गांधी को मिली। ऐसे मामलों में पहले representation of the people's act उन्नीस सौ इक्यावन की धारा आठ चार के तहत यह छूट थी कि अगर दोषी ठहराया गया सदस्य ऊपरी अदालत में अपील कर देता है तो फिर मुकदमा चलने तक उसकी सदस्यता नहीं जाती थी। लेकिन बाद में 2013 में सुप्रीम कोर्ट ने इसमें तरमीम कर दिया और ऐसे फैसले तत्काल लागू होंगे ऐसा आदेश दिया। हालांकि lok sabha सचिवालय को प्रक्रिया पूरे करने में कुछ समय लग सकता है। इसमें बस यह छूट रखी गई कि अगर सदस्य तत्काल अपील कर देता है और ऊपरी अदालत उसकी सजा को ही नहीं बल्कि दोष सिद्धि पर ही रोक लगा देती है तो फिर सदस्यता जाने से बच सकती है या ऐसे होने पर उसकी सदस्यता दोबारा बहाल की जा सकती है। इस नियम के तहत जो हमने आपको बताया, अब तक चारा घोटाले में सजा मिलने के बाद लालू प्रसाद यादव की सदस्यता गई, एमबीबीएस सीट घोटाले में रशीद मसूद की सदस्यता गई, यूपी के विधायक कुलदीप सिंह सेंगर को सामूहिक रेप के मामले में उम्र कैद की सजा मिली तो उनकी विधानसभा की सदस्यता गई। हालांकि राहुल गांधी के मामले की इन मामलों से तुलना नहीं की जा सकती, क्योंकि उन्होंने एक रैली में नीरव मोदी, ललित मोदी आदि के घोटालों को लेकर एक कमेंट किया था, एक कमेंट जिसे एक जाति विशेष के अपमान से जोड़ दिया गया।
हाँ, यहाँ आजम खान और उनके बेटे की भी जाम इत्यादि लगने के मामले में जिस तरह से सदस्यता ली गई उस पर जरूर सवाल किए जा सकते हैं। खैर, हम किसी अदालत के फैसले पर टिप्पणी नहीं कर सकते। हालाँकि विपक्ष ने इस पर काफी सवाल उठाए हैं। हम इसके राजनीतिक निहितार्थ पर जरूर बात कर सकते हैं। तो राजनीतिक निहितार्थ साफ हैं कि बहुत पहले से लालू प्रसाद और आजम खान की तरह राहुल गांधी की भी घेराबंदी की जा रही थी, जो अब जाकर परवान चढ़ी है। चाहे पूरी सरकार की ताकत लगाकर 2019 में उन्हें उनकी पुश्तैनी सीट अमेठी से बाहर करने यानी हराने की बात हो, या पप्पू जैसे नाम उछालकर उनकी छवि खराब करने की बात हो, चाहे दूसरों के बयानों को राहुल का बयान बना देना हो, चाहे अब विदेशों में दिए गए भाषण और बयानों को मुद्दा बनाकर उन्हें देशद्रोही तक साबित करने की कोशिश हो। इन बयानों को लेकर सत्तारूढ़ भाजपा ने जिस तरह से प्रतिक्रिया दी थी और खुद ही संसद ठप कर दी थी, उससे साफ हो गया था कि अब राहुल को किसी न किसी बहाने संसद से बाहर का रास्ता दिखा दिया जाएगा। आपको बता दें कि राहुल अमेठी से नहीं बल्कि इस बार 2019 में केरल के वायनाड से सांसद हुए थे। राहुल को इस तरह निशाना बनाने का मोदी सरकार को दो तरह से फायदा हुआ कि एक तो अपने प्रिय उद्योगपति गौतम adani, जिन पर हिंडनबर्ग रिपोर्ट में गंभीर आरोप हैं, उनका जवाब देने से वो संसद में बच गई, और दूसरी राहुल गांधी को संसद से बाहर करने का ग्राउंड बनाने में भी काफी हद तक सफल हो गई, क्योंकि राहुल नीरव मोदी, ललित मोदी, मेहुल चौकसी समेत गौतम adani को लेकर लगातार सरकार से सवाल पूछ रहे थे और भारत जोड़ो यात्रा और अन्य प्रयासों के चलते 2024 के चुनाव में विपक्ष की एक धुरी बनने की भूमिका में आ रहे थे। अब जैसे हालात और माहौल है, उसमें बहुत संभव है कि देर सबेर राहुल गांधी को जेल में भी डाला जा सकता है। हालाँकि राजनेताओं का जेल जाना कोई नई बात नहीं है। जेल से भी नेताओं ने चुनाव लड़े हैं और जीतकर बाहर आए हैं, पहले से भी बड़ा कद उनको हासिल हुआ है। लेकिन राहुल का सवाल केवल एक नेता का सवाल नहीं है, बल्कि पूरी कांग्रेस और 2024 के लिए विपक्ष की एकजुटता और नेतृत्व की एक धुरी का भी सवाल है। और अब आम चुनाव में ज्यादा वक्त नहीं है। इससे राहुल गांधी या उनकी कांग्रेस पार्टी कैसे पार पाएगी, अभी यह एक यक्ष प्रश्न है। हालाँकि लोकतंत्र पर किस तरह के खतरे हैं, खतरे बढ़ रहे हैं, इस, इस पर समूचे विपक्ष और आम जनता को भी सोचना होगा। शुक्रिया।